हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके मेरे channel cooking in pahadi style में। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए आज चलते हैं एक नई रेसिपी की तरफ। तो आज मैं आपको बना के दिखाने वाली हूँ Desi palak ka saag, जिसे हम लोग पहाड़ी में, गढ़वाली में हम लोग उसे dhabri भी बोलते हैं। तो ये palak को मैंने अच्छे से छांट लिया था और अब मैं इसको अच्छे से मैंने धो दिया है। धोने के बाद मैंने इसे पाँच से दस मिनट के लिए पानी निखारने के लिए रख दिया था। और अब हम करते हैं इसकी अच्छे से चॉपिंग। चॉपिंग आपने जो palak की करनी है ना, वो बिल्कुल बारीक बारीक करनी है, नहीं तो जो इसके मोटे मोटे जो छिलके बोलेंगे या क्या बोलेंगे, जो सब्ज़ी के जो टुकड़े आएंगे ना, वो अच्छे से बनेंगे नहीं और वो घुलेंगे भी नहीं। तो ये मैं इसको चॉप कर रही हूँ और ये हो गई है इसकी चॉपिंग। तो अब ये लहसुन है, टमाटर का प्यूरी है, मसाले हैं, बेसिक मसाले मैंने लिए हैं धनिया, मिर्च और हल्दी। और जो एक ब्लैक ब्लैक मैंने आपको दिखाया था ना, इसे बोलते हैं zakhya. ये tadka के रूप में यूज़ किया जाता है। और एक कटोरी ली है मैंने, उसमें मैंने डाले हैं चार चम्मच बेसन। और अब हम करेंगे, अ, लहसुन की कुटाई। लहसुन को आपने थोड़ा सा बारीक बारीक क्रश करना है। क्रश करने के बाद ये मैंने तेल चढ़ा दिया था कढ़ाई में, तेल गरम हो चुका है और अब हम लहसुन को इसमें अच्छे से भूनेंगे। भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे palak की सब्ज़ी, जो हमने बिल्कुल बारीक काटी थी। तो दो से तीन मिनट आपने इसको अच्छे से भूनना है। भूनने के बाद हम इसे पाँच मिनट तक ढककर पकने के लिए छोड़ देंगे, जब तक कि ये अपना पानी है ना उसको अच्छे से छोड़ देगा। तो बेसन है, बेसन को मैंने अच्छे से इसका घोल बनाया है, बिल्कुल पतला और ये लम्ब्स फ्री होना चाहिए। तो अब हम चेक करते हैं हमारी सब्ज़ी को कि इसने कितना पानी अपना सोख लिया है। अब हम इसे ऐड करेंगे हमारे जो मसाले हैं, धनिया, हल्दी और मिर्च। नमक मिर्च जो है, मसालों की जो क्वांटिटी है वो आप अपने अकॉर्डिंग, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। Dhabri तो थोड़ी चटपटी ही अच्छी लगती है। और हाँ, आप इसमें ना हरी मिर्च भी पीस करके डाल सकते हैं। तो जी ये हमारे मसाले जो हैं ये अच्छे से भुन चुके हैं और इन्होंने तेल भी छोड़ दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बेसन। बेसन को भी हमने अच्छे से चलाना है, इसके जो लम्ब्स हैं वो बिल्कुल ना रह नहीं पाए, नहीं तो बाद में जब आप इसमें पानी डालेंगे ना तो आपको दिक्कत आएगी। तो अच्छे से हमने बेसन की भुनाई कर दी है। फिर हम इसको दो तीन से दो से तीन मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। और अब देखते हैं बेसन भी हमारा अच्छे से भुन चुका है। और ये देखिए क्या बढ़िया कलर लग रहा है। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर की प्यूरी। मैंने इसमें एक कटोरी का टमाटर, एक कटोरी टमाटर प्यूरी का यूज़ किया है।
इसको भी हम अच्छे से चलाएंगे और पानी छोड़ने तक पकाएंगे। अब हम ये थोड़ा सा स्किप हो गया था, मैंने इसमें ना बॉयल वाटर यूज़ किया है। गर्म पानी का ही इसमें प्रयोग करें, नहीं तो ना ठंडा पानी मिलाएंगे तो जो आपके जो बेसन इसमें आपने डाला हुआ है ना, जब आप पानी डालेंगे ना तो जो उसकी गांठें होती हैं ना वो वैसे की वैसे ही रह जाएंगी। तो आप धीरे धीरे से गर्म पानी डालिए और करछी को अच्छे से चलाते रहिए। और जी उसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक और ये हम फिर से इसको पाँच मिनट पकने के लिए छोड़ेंगे। अब इसमें अच्छा सा उबाल आ चुका है। तो देखिए कितना बढ़िया कलर लग रहा है। ये जो लाल लाल कलर है ना, ये टमाटर की वजह से आता है। अब हम इसमें लास्ट में डालेंगे थोड़ा सा दूध। आप दूध डालें या मलाई भी डाल सकते हैं। थोड़ा टेस्ट जो होता है ना कड़वापन palak का, वो नहीं आता है। तो जी हमारी हो गई थाली रेडी। Thank you.